ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के इस वीडियो में Vaikunth Ekadashi के समय किस तरह का दर्शन हमें मिलता है, कौन से गुप्त मार्ग से भक्तों को लेके जाया जाता है, एकादशी और द्वादशी के दिनों में रश की स्थिति क्या होती है, कितने चांसेस हैं एकादशी के दौरान offline tickets मिलने की, और अगर किसी कारणवश आपका दर्शन ठीक से नहीं हुआ या कुछ मनोकामनाएं आप भूल गए तो क्या आप फिर से दर्शन कर सकते हैं? क्या भगवान श्री Venkateshwara Swamy के ही कोई प्रतिरूप है? क्या कोई ऐसी जगह है जहां पर आप भगवान श्री Venkateshwara Swamy से फिर से अपनी मनोकामनाएं पूछ सकते हैं? इन सभी के उत्तर आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। ये सारे क्वेश्चंस हमारे सब्सक्राइबर्स और भक्तों ने हमें पूछा है, इन सभी को मिलाकर ही हम इस वीडियो को बना रहे हैं, तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वैष्णव मंदिरों में Vaikunth Ekadashi को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। tirumala में भी Vaikunth Ekadashi, द्वादशी और इन दोनों को मिला के और आठ दिनों तक यानी कुल मिला के दस दिनों तक Vaikunth Ekadashi का पर्व मनाया जाता है। इस बार Vaikunth Ekadashi का पर्व दिसंबर 23 से लेकर जनवरी 1 तक मनाया जाएगा। मान्यता है कि Vaikunth Ekadashi के समय उत्तर द्वार से भगवान श्री विष्णु और उनके साथ तीन करोड़ देवी देवताएं भक्तों के कल्याण हेतु वैकुंठ से उत्तर द्वार से होते हुए मंदिर प्रवेश करते हैं। इसीलिए एकादशी के पर्व के लिए कुल मिला के दस दिनों तक वैकुंठ उत्तर द्वार को खोला जाता है। ये एक ऐसा द्वार है जो सिर्फ Vaikunth Ekadashi के दौरान ही खोला जाता है, बाकी किसी भी समय इस द्वार को नहीं खोला जाता है। इस द्वार को बहुत ही गुप्त माना जाता है और इसी द्वार से होते हुए Vaikunth Ekadashi के दौरान भक्तों को भेजा जाता है मंदिर के अंदर, और मंदिर के अंदर भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन इस द्वार से होते हुए किया जाता है। मान्यता है कि जो भक्त इस द्वार से होते हुए भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन करते हैं उन्हें भगवान श्री विष्णु और उनके साथ साथ तीन करोड़ अन्य देवी देवताओं के भी आशीर्वाद प्राप्त होते हैं। उसके साथ साथ मोक्ष की प्राप्ति होती है और जीवन मरण के बंधन से मुक्ति मिल जाती है। जब भी आप इस द्वार से होते हुए भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन करते हैं तो उसकी अनुभूति ही कुछ और होती है। आपको स्वयं वैकुंठ में होने का आनंद प्राप्त होता है। दर्शन बहुत ही नजदीक से तो नहीं होता, लेकिन इस द्वार से सभी को भेजा जाता है, चाहे वो भक्त offline ticket के द्वारा आया हुआ हो या ऑनलाइन टिकट के द्वारा आया हुआ हो, सभी को इसी द्वार से भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन कराए जाते हैं। थोड़ी दूरी से कराया जाता है, लेकिन बहुत ही अच्छा दर्शन प्राप्त होता है। इस समय की खास बात यही है कि आपको दर्शन करते समय उत्तर द्वार से, जो एक गुप्त द्वार है, उस द्वार से भक्तों को भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन कराए जाते हैं। यहाँ ध्यान दें, Vaikunth Ekadashi के दस दिनों तक भक्तों के पास offline ticket होना चाहिए या ऑनलाइन टिकट होना चाहिए।
Offline Counters की अगर बात की जाए तो tirupati में 9 काउंटर्स नॉन लोकल्स के लिए दिए जाएंगे और tirumala में एक काउंटर को खोला जाएगा वहाँ के लोकल्स के लिए। Offline tickets tirupati में 9 काउंटर्स को बनाए जाएंगे और tirumala में एक काउंटर। जो tirupati के काउंटर्स है वो नॉन लोकल्स के लिए है और tirumala का जो एक काउंटर है वो लोकल्स के लिए है। तो कुल मिला के 9 काउंटर्स उपलब्ध होंगे। इन सभी के नाम ऑफिशियली अभी तक अपडेट नहीं आया है और किस तरह से टिकट्स को दिया जाएगा। पिछले बार जो पद्धति थी उसमें एक ही साथ एकादशी के पहले वाले दिन पूरे 10 दिनों का टिकट्स रिलीज कर दिया गया था और कंटिन्यूअसली काउंटर्स को खोला गया था। ये आपके लक पर डिपेंड करता है कि किस दिन का आपको ऑफलाइन टिकट मिलता है। तो पूरी तरह से रश पर डिपेंडेंट था, तो इसमें बहुत सारे एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस भी थे। लेकिन इस बार टिकट्स को देने की पद्धति को शायद बदला जाएगा, ऐसा हमारा अनुमान है, क्योंकि जो लोग बाद में आ रहे हैं यानी 10 दिनों के बीच में कभी भी आ रहे हैं, उनके लिए ये बहुत मुश्किल हो जाता है अगर टिकट्स खत्म हो जाए ऑफलाइन में। तो ऑफिशियल अपडेट के लिए हमें वेट करना पड़ेगा। जैसे ही अपडेट आता है चैनल में हम अपडेट कर देंगे। साथ ही जिनके पास कोई भी टिकट नहीं हो, यानी बिना ऑफलाइन या ऑनलाइन टिकट के वे tirumala आ तो सकते हैं, लेकिन भगवान के दर्शन नहीं कर सकते, यानी मंदिर के अंदर नहीं जा सकते। आप चाहे तो बालदान करा सकते हैं, अन्य किसी भी मंदिर में घूम सकते हैं, लेकिन आप मंदिर के अंदर नहीं जा सकते। ये इसलिए रखा गया है क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा ठंड होता है और भक्तों के लंबे लाइंस की वजह से भक्तों को परेशानी होती है। इसीलिए उन 10 दिनों के लिए यानी दिसंबर 23 से लेकर जनवरी 1 तक धर्म दर्शन कैंसिल कर दिया गया है। साथ ही सीनियर सिटीजन दर्शन, एनआरआई दर्शन और इन्फेंट दर्शन यानी 1 साल के बच्चे और उनके माता-पिता का जो फ्री दर्शन होता है उसे भी कैंसिल कर दिया गया है। जिन भक्तों को नहीं पता उन्हें बता दें कि ऑनलाइन टिकट्स खत्म हो चुके हैं। Vaikunth Ekadashi में स्पेशल टिकट्स को रिलीज किया गया था जो पूरी तरह से बुक हो चुके हैं। तो अब सिर्फ offline tickets ही एकमात्र रास्ता है। Vaikunth Ekadashi यानी दिसंबर 23 और दिसंबर 24 को ही ज्यादा रश होने की संभावना है। बाकी ज़्यादा रश नहीं हो सकता है क्योंकि पिछले बार भी ऐसा देखा गया था कि एकादशी और द्वादशी के दिन ही ज़्यादा रश था। साथ ही दिसंबर 31 को और जनवरी 1 को न्यू ईयर के समय भी बहुत सारे भक्त नए साल को भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन के साथ करते हैं, तो उस समय भी भीड़ की संभावना थोड़ी ज़्यादा होती है। यहाँ पे कुछ चीज़ों का ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। जो लोग अपने साथ बच्चों को लेके आ रहे हैं या सीनियर सिटीजन्स हैं उनके साथ में, और Vaikunth Ekadashi और द्वादशी जब बहुत ज़्यादा रश होता है उस समय आपका दर्शन है, आप ऑफलाइन टिकट लिए हैं या ऑनलाइन टिकट लिए हैं, आपको एक ऐसे पॉइंट में मिला दिया जाता है, यानी एक छोटा सा नैरो पैसेज होता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाता है। चाहे आप किस तरह का भी दर्शन करें, एक पॉइंट में आपको मिलना ही पड़ता है और उस समय भीड़ इतना ज़्यादा हो जाता है कि स्टैम्पर्ड होने की भी संभावना बढ़ जाती है। तो अपने साथ अगर आप बच्चे लेके आ रहे हैं या सीनियर सिटीजन्स हैं तो उनका खास ख्याल रखें, क्योंकि ये बहुत ही पुराना मंदिर है और मंदिर के अंदर रेनोवेशन नहीं किया जा सकता है। तो ये एक ऐसा छोटा रास्ता है जहाँ पर सभी लाइनों को मिलाना ही पड़ता है और इसके लिए संस्थान भी कुछ नहीं कर सकता। तो आपको ही संभाल के जाना है और अपने फैमिली मेंबर्स को साथ रखना है, उनका हाथ पकड़ के जाना है। अगर किसी कारणवश आपका दर्शन ठीक से नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा रश देख रहे हैं, तो आप जैसे जैसे लाइन अंदर की ओर जा रहा है और आप भगवान श्री Venkateshwara Swamy को देख रहे हैं, तभी से अपनी मनोकामनाएं मांगे और ठीक से दर्शन करने की कोशिश करें, क्योंकि आपको एक मिनट भी वहाँ पे ठहरने की अनुमति नहीं होती है। तो बहुत जल्दी दर्शन करना पड़ता है और भीड़ भाड़ में आप मनोकामनाएं कभी-कभी भूल भी जाते हैं। तो आप जब बाहर आ रहे हैं तो आनंद निलयम, जो कि गोल्डन गोपुरम होता है मंदिर का, उसी के ऊपर फर्स्ट फ्लोर में, आनंद निलयम के फर्स्ट फ्लोर में ही विमान Venkateshwara Swamy, जो भगवान Venkateshwara Swamy के ही प्रतिरूप है, आप उनके भी दर्शन कर सकते हैं। जैसे जैसे आप प्रदक्षिणा करते हैं आपको आनंद निलयम के फर्स्ट फ्लोर में विमान Venkateshwara Swamy के दर्शन भी होते हैं। अगर आपको नहीं पता तो किसी से भी अगर आप पूछते हैं तो वे आपको ज़रूर बता देंगे। आप वहाँ पर भी भगवान से अपनी सारी इच्छाएं और मनोकामनाएं पूछ सकते हैं और फिर से दोबारा दर्शन कर सकते हैं। मान्यता है कि विमान Venkateshwara Swamy के दर्शन से आपको दूसरी बार का पुण्य मिलता है। साथ ही उन्हें मोक्ष प्रदाता भी कहा जाता है। आपको उनके दर्शन से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जब रश नहीं होता है तो बहुत सारे लोग वहां बैठ के पारायण भी करते हैं। कहा जाता है कि भगवान श्री Venkateshwara Swamy के दर्शन इतना पुण्य ही आपको विमान Venkateshwara Swamy के दर्शन से भी होते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा मौका है। अगर आपके दर्शन ठीक से नहीं भी हो रहे हैं या दोबारा आप दर्शन करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। इसके साथ साथ Vaikunth Ekdashi और द्वादशी के दिन जिस दिन रश बहुत ज़्यादा है और ऑफलाइन स्लॉट आपको शाम का मिल रहा है तो हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा देर हो जाए और अगले दिन अर्ली मॉर्निंग तक आप मंदिर में ही फंसे रहें। ऐसा बहुत सारे भक्तों के साथ हुआ है। तब भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप पहले ही फैमिली मेंबर्स को जो कि tirumala में नहीं है उन्हें इन्फॉर्म कर दें, क्योंकि आपके पास मोबाइल्स नहीं होंगे, आपको किसी तरह से भी अपने फैमिली मेंबर से बात करने का मौका नहीं मिलेगा। हो सकता है आप फंस जाएं मंदिर के अंदर, लेकिन रात में भी अगर आप रहते हैं तो कंपार्टमेंट्स में पूरी व्यवस्था करता है संस्थान खाने पीने का, और बच्चों के लिए गर्म दूध भी देते हैं, तो कोई परेशानी अंदर तो नहीं होती। लेकिन जो लोग बाहर आपका वेट कर रहे हैं या फैमिली मेंबर्स हैं जो मंदिर में नहीं हैं, आप उन्हें इन्फॉर्म ज़रूर कर दें मंदिर के अंदर पहुंचने के बाद। इसके साथ साथ जैसे जैसे अपडेट्स आते जाएंगे सारे अपडेट्स आपको मिलते जाएंगे Offline Counters के प्रॉपर नेम्स के साथ में, लोकेशन के साथ में। साथ ही क्या दिसंबर 22 को ही Offline Counters खुलेंगे या 21 को ही खुल जाएंगे, सभी के डिटेल्स आपको इस चैनल में मिलते जाएंगे। आशा करती हूँ आप सारे अपडेट्स को फॉलो करते जाएंगे। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।